आउ दोस्त वाज सोन देयां, ओ हेंट्री दी लिखी कहाणी, ए स्ट्रेंज स्टोरी दा पंजाब्य अनुवाद, एक अजीब कहाणी, ए अनुवाद चर्नगील जीन गीत थाए, अत्य अवाज तुसी सोन रहे हो मेरी यानी जक्सीर दी आॉस्टिन शेर दे उत्र विच एक बड़ा इमानदा टबर रहिंदा सी, इस टबर विच जान्स मोदर्ज उसदी पतनी, पंच साला थी तो उसदे मापे रहिंदे सन, एक विशेश मर्दशमारी अनुशार शेर दी अबादी विच छे जाने बांदे सन, ज़की असल गिंती इक रात खाना खान दे बाद उनना दी ती देटे डविचम रोड उठी, जान्स मोदर्ज जल्दी नल दवाईलें शेर चल्या गया, परो कदे वापस ना आया, बच्ची ठीक हो गई, वक्त बीता गया, ते बच्ची जवान हो गई, बच्ची दी मापती दी गुम्शुद गी उते बहुत दुखी रही, फिर लगपग दिन मी निदे अंदर अंदर उने नमावया करवालया, ते रहाईश बदलके सान अंटोनियों कर ली, कुडीदा मी व्या हो गया, ते कुझ आर्से बाद ओदी मी पांच साल लादी ती इसी, ओ हुन मी उसे मकान विच रहेंदी जितो इस दा बाप एक राद दवाई लिया उनले शेयर गया सी, ते फिर कदे वापस नहीं आया, एक राद उस दी बच्ची दे मी टिडविच प्यांकरम रोड उठी, बड़ा अजीब इतफाक सी, के ए राद उस दे नाने समोधर्द दी गुमशुदगी दी मी वरे गंड सी, मैं शेयर जाके दियास दवाई लिया ना, कुडी दे पती जान समिथ ने कहा, नहीं नहीं मेरी जान, कुडी रोण लगई, तो सीवी कर वाप सोना पुल जाओगे, ते हमेशा ली गाइब हो जाओगे, जान समिथ नहीं गया, ते दोन्नों पती पतनी अपनी ती पैसी जान समित ने दुबारा दवाईली जान दी कोशिश कीती पर उस दी पतनी ने जान नहीं दिता। जान समोदर्द ने कहा, मैं ट्राम दा इंतजार कर रहा सी।